अगर 2004 से 2000, 2014 के बीच में सरकार थी, चाहते तो हम बहुत हजारों क्रोड रुपया, उसको अगर इनके मॉडल से चलते जो भी बता रहे हैं, कि इसको इस इंडर्स्टिल, इसको पकड़ो पैसा दिला लो कूँ, तो वो तो नहीं किया ना, अब इसको आप कमजोरी माल लो जो म कि लोगों से पैसा नहीं अठा और अपने संस्थानों में नहीं डाला, इनका माड़ेल है कि लोगों से पैसा उठो, डालो और चलाओ, उसमें भी कैसे चला रहे हैं, पता ही आपको पांजन कैसा चला, तरोन भारत बंदी हो गया है, मेरे ख्याल से वहाँ पे, तो अगर य तो फिर कहां से प्रस्टाचार हजारों क्रोड़ ले आए, तो यह दोनों बाते कैसे, दोनों तर कहां सोते, इस तर काबिल नहीं चला पाते हैं, वरना सरकार की तो चला रहे हैं, तो बिलकुल आप इन्होंने बहुत सही बात पूची है, कि बरबात भी हो गया और भरस्ट चली तो बरबात कर दिया, कुछ-कुछ वो इस्तिती है, अजना जी जैसे कोई लड़का अगर NRI बनके रह रहा होता है, और उसके पिता जी के पात पूरानी हवेली होती है, तो उसका इंट्रेस इसमें नहीं होता है, कि हवेली सुधर जाए, उसका इंट्रेस इसमें होता इतनी बड़ी पार्टी में कर रहा हो, जितने कारकरता थे, अगर उन्होंने आंशिक कुछ अंशिदान कर दिया होता, तो कितना पैसा आ जाता है, यारोप लगाते थे ना हम लोगे उपर, कि राम मंदिर के जमाने में हमने इतना पैसा इखटा किया, अरे आपकी नहरू, सरदार पटेल उस जमाने में देखते थे, तो क्यों नहीं आता, बगर इसका मतलब, ना आप कांग्रेस के कारकरताओं परंपरा की भावना के प्रतीक रह गए थे, ना आपका नेत्रत उसे आर्थिक दृष्टी से सबल करने का इक्चोग था, आपका केबल कि कितनी बड़ी जमीन थी, अगर उसका केवल आंशिक भी सही उपयोग किया गया होता, तो जहां पर प्राइम लोकेशन पर इतनी जमीन है, तो वो चीज़ कभी घाटे में जाई नहीं सकती थी, और आप यह नहीं कह सकते, तमाम अगबारों ने उसको व्यापसाई जाओ, जैसी कि उनकी आदत है, मैं यह नहीं मानता कि कॉंग्रेस में कुछ समधार लोग नहीं है, देखे राजीम जी आप इसको कहीं से भी बचाईएगा, कहीं से निकालिएगा, यह सिर्फ और सिर्फ